नमस्कार DCP NEWS में आप सभी का पुन स्वागत है में आपके साथ दिवान नोटियाल और खास कबरों में आज बात करेंगे शिक्षा ब्यवस्ता को लेकर जिहां परदेश में शिक्षा ब्यवस्ता की इस्तिती दोयम दर्जे की बनी हुई है बीगत कहीं वर्षों से अगर हम तो दुर्गम छेतर पहाडों पर शिक्षा व्यवस्ता भगवान भरोशे चल रही है इसी प्रक्रण से जुड़ा हुआ हाली में आपने देखा हुआ कालसी शिक्षा बिबाग में जहां पर की बच्चों सहीत इवानेता कमलेश भट शिक्षकों की नियुक्ति की समस्या को लेकर पहुंचे थे वहीं इसी प्रक्रण से जुड़ा हुआ आज एकन्य मुद्दा सामने आया है जहां पर की ग्राम अस्टी कालसी तैसिल के ग्राम अस्टी के ग्रामिनों ने भी अस्टी में जो बिध्याले है वहां पर पिछले 6 साल से सिर्फ एक शिक्षा के कार्यात ह इसले नहीं है आगे खबर बिस्तार से कालसी ब्लॉग के अस्टी गाव में पूरमादमिक विध्याले कर ग्राम पासियों ने अपनी समस्या ब swarm द्रsmक्रण बंद रहता ह है फीछले सालों से एक फिर और की चळ्वाद्याने चल रहा है दूसरी ओर आई स्कूल भी नहीं चलता है ग्रामिनों का कहना है कि सुबह अध्यापक देरादून से नौ बजे इसकूल पहुंचते हैं जो कि बारा बजे छुटी कर देते हैं ग्रामिनों का सत्र में इसी कारण आई स्कूल का परिणाम जीरो परसेंट रहा है अश्टी गाउं के मूल निवाशिन दिरादून के डी बीएस पीजी कॉलेज के चात्र संकें पूरों महस्तचिव परदिशिंग तोमर ने इसकी शिकायत खंशिक्ट अधिकारियों उपजिला अधिकारी को की इस पर संबंदित अधिकारियों ने तोमर की शिकाय को गंबिरता से लेते हुए ततकाल इसकूल का निरिक्षण किया निरिक्षण में अश्टी के प्रात्मिक इसकूल जूनियर इसकूल वो हाई सकूल में बहुत सारी खामिया पाई गई खंशिक्ट अधिकारी ने ग साया से शांती बर्मा की रिपोर्ट डिसी पी नियू जुत्रा खंड के लिए इसकूल अच्छे से चलेगा इसकी हम ऐसी उमीद करते हैं और लक्षमी कान जो की जूनियर हाई स्कूल के अध्यापकते उनको भी उनका यहां से तबादला या जो भी उन पे कारवाई होगी उसका भी उन्होंने बरोसा दिलाया है एक और विशय है मैं अक्सर देखता हूँ यहां पर टीचर जो हैं बहुत दूर दूर से धहरा दून से रिशी केश से हरित द्वार से ना जाने कहां कहां से आते हैं आजकल बरसात के मौसम में कैसे टाइम से पहुंच जाएंगे स्कूल में कहीं सड़क तूटी हुए कहीं बसात हो रही है कहीं कुछ हो रहा है तो सरकार को इस वर ध्यान देना चीए एजुकेशन डिपार्टमेंट को इसके उपर बहुत ध्यान देने की जरुवत है पहाड़ों में बच्चों का भविश्य जो है बिल्कुल अंधकार में यहां के बच्चों को कुछ बहुत ज्यादा पढ़ाई लिखाई इनकी होती नहीं हो पाती इनको आता निये कुछ ज्यादा तो ऐसे में क्या कर पाएंगे लोग आज राज के उच्छ प्रार्शन के ज्याला अर्श्टी से अलविवाओकों का हमें फ्वन आता है कि हमारी स्कूल में विघ्याद तीन दिनों से टीचर नहीं है इस बात के जान शेत हो मुझे मुझे मुखी शिख्षा अदिकारी और जिला शिख्षा-दिकारी प्राण पेर शिख्षा दारा बोला गई है कि आप इसले निरिक्षन कर गया आख्या वीडियो इसल पर आने पर पता चला कि यहां पर एकल शीक्षक हैं स्री लक्षमिकान वह पिछले टीन दिनों से बिना अनुमति और पूरू सूचना की गयाव है आज जब आए तो 11 बजे स्कूल आए ना तो उन्होंने इस बात के पर मुझे बता है कि गुरू जी ने हमें यह बता दिया गया कि आप जागड़े की छुटी में घर चले जाओ दो दिन छुटी रहेगी अब छुटी किसी भी तरह से ना जिला दिकारी मोहदय द्वारा दी गई थी ना जंग पर इसकर हमारे उच्छा दिकारियों द्वारा तो यह आपने देगी दुर्गम छेत्र पहाडों की शिक्षा बैवस्ता की इस्तिति और इसको देखते हुए कही ना कहीं परदेश सरकार की बैवस्ता पर प्रश्न चिन उठते हैं एक और जहां परदेश सरकार पलायन को लेकर गंभीरत अब्यक्त करती है वहीं दूसरी पलायन का जो कारण है शिक्षा यह स्वास्ते उस पर कहीं ना कहीं ठोस रणनीती से कार्य नहीं कर पा रही है अभी देखने वाला बिश्य होगा कि खंट शिक्षादिकारी के द्वारा जो आज बिजिट की गई है इसके बाद क्या कुछ असर अस्ती स्कूल में देखने को मिलता है वहीं प्रश्ण चीन यह भी कि जिन टीचरों के ट्रांसफर पहाडों के लिए किये जाते हैं आखिर वो पहाडों पर क्यों नहीं पहुंच रहे हैं क्या यदि वो नहीं पहुंच रहे है तो उनको उनके कार्य से मुक्त नहीं कर देना चाहिए क्या टीचर जो लेकिन देखना यह होगा कि क्या पहाड़ों की यह देहनिय स्थिती शिक्षा और स्वास्त में कब बदलेगी परदेश की युवा सरकार परदेश के युवा मुख्यमंत्री गुशकर सिंग धामी क्या इस दिशा में कोई ठोस कदम उठा पाएंगे फिलाल के लिए आप इसाज़ नमा